हेलो दोस्तों, welcome to main point study. So आज हम करने वाले हैं पार्ट एक कक्षा दस का यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, और हम करने वाले हैं इसके most important MCQ and one marks question. ठीक है, तो मेरे को ये तो बताने की ज़रूरत है नहीं कि अब आपके लिए MCQ and one marks question कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए हैं और एक चैप्टर के अंदर से MCQ and one marks question करना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है, क्योंकि अब आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा वैल्यू रखते हैं ये। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। अच्छा, मैं पहले बता दूं यार आपको कि पूरा का पूरा चैप्टर मैं विद नोट्स अपलोड कर चुका हूं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा हिंदी के नोट्स के साथ। ठीक है, तो वो वीडियो जाकर देख कर आना, सारी की सारी चीज़ें, छोटी से छोटी चीज़ें मैंने एक्सप्लेन कर रखी है। ठीक है, तो पहले चैप्टर समझ के आना, जब आप चैप्टर समझ के यहाँ पर आओगे दोबारा तो एक तरह से आपका टेस्ट भी हो जाएगा, आपको ये भी पता चल जाएगा कि कौन सा टॉपिक मेरा वीक है, कौन सा स्ट्रॉन्ग है, दोबारा रिवाइज करने की ज़रूरत है या नहीं है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएगी और आप इस वीडियो को बहुत अच्छी तरीके से यूटिलाइज़ कर पाओगे। तो इसलिए पहले चैप्टर की वीडियो जाकर देख कर आना। ओके, और साथ ही में अगर आपका इंग्लिश मीडियम है तो यार इंग्लिश मीडियम के MCQ की जो वीडियो है वो भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, तो अगर आपका इंग्लिश मीडियम है तो जाकर चेकआउट कर सकते हो। साथ में इंग्लिश के नोट्स के साथ भी मैंने चैप्टर समझाया था, वो भी जाकर देख सकते हो। ओके, सो शुरू करते हैं। तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है कि 1848 में बनाई गई चार चित्रों की श्रृंखला जिसको कहा जाता है जनतांत्रिक और सामाजिक गणतंत्र, किसके द्वारा बनाई गई थी? लुई सिक्सटीन के द्वारा बनाई गई थी, नेपोलियन बोनापार्ट के द्वारा बनाई गई थी, फ्रेडरिक सोरियू द्वारा बनाई गई थी या ड्यूक मेटरनिक द्वारा बनाई गई थी। यानी जो 1848 में जो चित्र बनाया गया था, जो बिल्कुल आपके चैप्टर की स्टार्टिंग में दे रखा है, वो किसने बनाया था? वो बनाया था सी फ्रेडरिक सोरियू ने। ठीक है, ये याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि चित्र में डैश संस्थाओं के ध्वस्त अवशेष बिखरे हुए हैं। तो आपको पता ही है, आपने अगर पिक्चर देखी होगी तो पिक्चर के अंदर है ना, मतलब नीचे है ना बहुत सारे राजा रानी के ताज वगैरह पड़े हैं, तो वो किस संस्थाओं को दिखाते हैं? निरंकुश, गणतंत्र, लोकतंत्र या स्वतंत्र। तो मैं आपको बता दूं वो जो ध्वस्त अवशेष पड़े हैं ना, वो निरंकुश संस्थाओं के ध्वस्त अवशेष हैं। ठीक है, निरंकुश का क्या मतलब होता है? जिस पे कोई अंकुश ना हो, जिस पे कोई रिस्ट्रिक्शन ना हो। तो राजा रानी होते हैं ना, उस पर कोई अंकुश नहीं होता, जो भी चाहे वो कर सकते हैं। ठीक है, आई होप ये क्लियर हो गया। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि वह राज्य जहां लोग निम्न कारक से जुड़े हुए हो, जहां लोगों की बोली समान हो, इतिहास समान हो तथा संस्कृति समान हो, उसे क्या कहा जाता है या उस राज्य को क्या कहा जाता है? ए राज्य कहा जाता है, बी साम्राज्य कहा जाता है, सी राष्ट्र राज्य कहा जाता है या डी औपनिवेशवाद कहा जाता है। तो मैं आपको बता दूं, जिस भी एरिया में, जिस भी राज्य में लोगों की समान बोली हो, उनका इतिहास समान हो, वो निम्न कारकों से जुड़े हुए हो, संस्कृति समान हो, तो उसको राष्ट्र राज्य बोला जाता है। ठीक है, next question, question number fourth की बात करते हैं। एक प्रत्यक्ष मतदान जिसके जरिए एक क्षेत्र के सभी लोगों से एक प्रस्ताव को स्वीकार या अस्वीकार करने के लिए पूछा जाता है, तो उसे क्या कहा जाता है? ए निरंकुश, बी जनमत संग्रह, सी मतदान या डी राष्ट्र राज्य, तो उसको जनमत संग्रह कहा जाता है, ठीक है। जब आप प्रत्यक्ष रूप से मतदान करा के किसी एरिया के बंदों से राय लेते हो तो, ठीक है। Next question, question number five की बात करते हैं। राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति डैश में फ्रांसीसी क्रांति के साथ हुई, मतलब डैश यानी कौन से साल में, अट्ठारह में, उन्नीस सौ सैंतालीस में, 1804 में या, या सत्रह सौ उनासी में, 1789 में। तो मैं आपको बता दूं जो फ्रांसीसी क्रांति आपको पता ही है कि 1789 में हुई थी, तो इसका आंसर है डी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ला पाट्रिया, ठीक है, इसका क्या अर्थ है, पितृभूमि, मातृभूमि, नागरिक या राज्य। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जाता है। तो मैं आपको बता दूं कि इसका आंसर है पितृभूमि। ला पाट्रिया का मतलब होता है पितृभूमि। एक मार्क्स में क्वेश्चन आ ही सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, वो भी इससे रिलेटेड है कि ला सिटोयन का क्या अर्थ है, राज्य, पितृभूमि, नागरिक या संविधान। तो मैं आपको बता दूं ला सिटोयन का मतलब है नागरिक, ठीक है जी। I hope ये क्लियर हो गया। तो इसका आंसर है सी। क्वेश्चन नंबर एट्थ की बात करते हैं कि नेपोलियन की नागरिक संहिता किस वर्ष में आई थी। तो नेपोलियन आपको पता ही है 1799 में वो लीडर बना था फ्रांस का और 1815 में वो हट गया था, ठीक है, लड़ाई हुई थी जिसमें वो हार गया था। तो उस टाइम पीरियड के बीच में वो एक नागरिक संहिता, कुछ कानून लेकर आया था। तो वो कब लेकर आया था ये कानून नागरिक संहिता वाले, अट्ठारह में, 1789 में, 1804 में या 1815 में। तो मैं आपको बता दूं कि जो नागरिक संहिता है वो नेपोलियन 1804 में लेकर आया था, 1804 में लेकर आया था। Okay, next question, question number nine की बात करते हैं। नेपोलियन 1815 में डैश जंग में परास्त हो गया था। मैं आपको अभी अभी बता चुका हूँ कि जो नेपोलियन बोनापार्ट था ना, वो 1799 में बना था फ्रांस का लीडर और 1815 में हट गया था क्योंकि वो एक जंग हार गया था। तो उस जंग का क्या नाम था, स्वतंत्रता संग्राम, विश्व युद्ध प्रथम, वाटरलू या विश्व युद्ध द्वितीय। तो मैं आपको बता दूं नेपोलियन जो है वो वाटरलू की जंग हारा था, मतलब बैटल ऑफ वाटरलू हारा था वो, ठीक है। प्रैब चार पावर ने मिलकर उसको हराया था, प्रूशिया, रशिया, ऑस्ट्रिया और बी यानी ब्रिटेन। तो इन चारों ने मिलकर इस पर हमला किया था और नेपोलियन बोनापार्ट को हरा दिया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, एल ए किस चीज़ को नापने की इकाई है, धागा, ज़मीन, कपड़ा, ऊंचाई। तो ये क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में आता है। तो इसका आंसर है कपड़ा। कपड़ा नापने के लिए एल ए का प्रयोग किया जाता था, एक इकाई है, ठीक है, जो जर्मनी में प्रयोग करी जाती थी उस समय। क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करते हैं, डैश में प्रशा की पहल पर एक शुल्क संघ ज़ोलवरीन स्थापित किया। कब स्थापित किया? 1848 में, मतलब डैश में ये ज़ोलवरीन वगैरह स्थापित करी थी। तो आपको सिंपल क्वेश्चन भी आ सकता है कि ज़ोलवरीन कब स्थापित करी थी, 1848 में, 1900 में, 1834 में या 1835 में। तो 11 का आंसर है 1834, मतलब जो हमारा ज़ोलवरीन है उसको 1834 में बनाया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 12, 1815 में फ्रांस में दोबारा से डैश राजवंश की सत्ता वापस आ गई। किस राजवंश की सत्ता वापस आ गई? अब देखो कॉमन सेंस की बात है, इसमें लिखा है दोबारा, तो पहले कौन था, कौन सा राजा था आपको पता ही है, बॉर्बो राजवंश था। तो बॉर्बो राजवंश की सत्ता ही वापस आई थी 1815 में, ठीक है, जब नेपोलियन बोनापार्ट हार गया था तो दोबारा से वहाँ पर जो है वो बॉर्बो राजवंश की सत्ता आ गई थी, क्योंकि जो जीती थी ना नेपोलियन बोनापार्ट से जो परैब जीता था, मैंने आपको शॉर्ट फॉर्म बताई थी परैब, तो जो प्रैब जीता था ना उसने कहा था कि हम राजा रानी वाले सिस्टम ही वापस लाएंगे, बॉर्बो राजवंश को ही वापस लेकर आओ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जोसेपे मत्सीनी का जन्म 1807 में कहाँ हुआ था? मतलब डैश जगह हुआ था, उस जगह का नाम बताओ। जर्मनी में, जेनोवा में, इटली में या ब्रिटेन में? तो आपको बता दूं जेनोवा में जन्म हुआ था जुसेपी मत्सीनी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, जोसेपी मत्सीनी ने मार्सेई में डैश और बर्न में डैश नामक गुप्त संगठन बनाया था, ठीक है। तो मार्सेई में कौन सा बनाया था? जोसेपे मसीनी ने कौन सा गुप्त संगठन बनाया था? यंग इटली, ठीक है। और बर्न में कौन सा बनाया था? यंग यूरोप, ठीक है। तो इसका आंसर है ये। अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर ए वाले में भी तो यंग इटली और यंग यूरोप ही लिखा है, तो आप ध्यान से देखोगे ना ऑर्डर गलत है, मतलब मरसई में क्या बनाया था? यंग इटली बनाया था, यंग यूरोप नहीं, ठीक है। तो मार्सई में यंग इटली बनाया था और बर्न में यंग यूरोप बनाया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि क्वेश्चन नंबर 15 है, जुसेपी मेत्सिनी हमारी सामाजिक व्यवस्था का एक खतरनाक दुश्मन है, यह किसके द्वारा कहा गया था? लुई सिक्सटीन, प्रशा के राजा, मैटरनिक या कार्बोनारी? तो मैं आपको बता दूं ये बात ड्यूक मैटरनिक, पूरा नाम है इसका ड्यूक मैटरनिक द्वारा कही गई थी ये बात, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि जुलाई क्रांति फ्रांस में किस वर्ष में हुई थी? 1848 में, 1789 में, 1830 में या 1845 में? तो जो जुलाई क्रांति हुई थी वो हुई थी 1830 में, ठीक है। ओके जी, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम। तो देखो अब ये जुलाई क्रांति पे आते हैं, देखो आपको साल तो पता ही है 1830, तो जुलाई में यानी 1830 की जुलाई में क्रांति हुई थी फ्रांस के अंदर, ठीक है। वहाँ पर क्या हुआ था, जो बॉर्बो राजवंश आ गया था ना प्रैब के हारने पे, आपको पता ही है, सॉरी नेपोलियन बोनापार्ट के हारने पे प्रैब ने राजा रानी वाला सिस्टम ला दिया था दोबारा से, बॉर्बो राजवंश का ही राजा आ गया था। तो 1830 के अंदर दोबारा से उस राजा को हटा दिया गया था, ठीक है, बॉर्बो राजवंश के राजा को हटा दिया गया था और एक लुई फिलिप लीडर बना था। ओके, क्वेश्चन नंबर 17 की बात करते हैं। डैश ने एक बार यह टिप्पणी की थी कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप में भी सर्दी जुकाम हो जाता है। यह बात किसने कही थी? लुई फिलिप ने, मैटरनिक ने, बायरन ने या लुई सिक्सटीन ने? तो ये भी बात मैटरनिक नहीं गई थी, ड्यूक, ड्यूक मैटरनिक नहीं गई थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 की बात करते हैं कि 1832 में डैश संधि ने यूनान को एक स्वतंत्र राष्ट्र की मान्यता दी। कौन सी संधि हुई थी 1832 में?
वारसाई की संधि, रुमानी संधि, कुस्तुनतुनिया की संधि या यूनान की संधि। तो मैं आपको बता दूँ कि 1832 में जो संधि हुई थी ना, जिसमें यूनान को एक स्वतंत्र राष्ट्र घोषित घोषित कर दिया गया था, उस संधि का नाम था कुस्तुनतुनिया की संधि। ठीक है, बड़ा महँगा नाम है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 19 के जंकर्स कौन थे? ठीक है, वो राजवंश था एक, भूस्वामी थे, सिपाही थे या किसान थे? तो मैं आपको बता दूँ, प्रजा के जो बड़े बड़े भूस्वामी होते थे ना, उनको जंकर्स कहा जाता था। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की बात करते हैं कि जर्मनी के एकीकरण में सबसे अहम भूमिका किसने निभाई? ड्यूक मैटरनिक ने, ऑटोमन बिस्मार्क ने, जुसेपी मत्सीनी ने या लुई सिक्सटीन ने? तो मैं आपको बता दूँ कि जर्मनी के एकीकरण में सबसे ज़्यादा अहम भूमिका ऑटोमन बिस्मार्क ने निभाई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन के 18 जनवरी 1871 में वर्साय में हुए एक समारोह में प्रशा के राजा डैश प्रथम को जर्मनी का सम्राट घोषित कर दिया गया। तो आपको बताना है कि जब जर्मनी का एकीकरण हो गया था ना, तो उस टाइम कौन राजा बना था? वो प्रशा का राजा था, ये भी बता दिया। तो वो जर्मनी का भी राजा बन गया। तो उसका नाम क्या था? Metternich, Louis sixteen, Kaiser William या जोसेपे मत्सीनी। तो मैं आपको बता दूं उसका नाम था काइजर विलियम फ़र्स्ट, प्रथम। ठीक है, वो प्रशा का राजा था और उसको जर्मनी का भी राजा बना दिया गया था। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का है सी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू के 19वीं सदी के मध्य में इटली सात राज्यों में बटा हुआ था, जिसमें से केवल एक ही क्षेत्र डैश में एक इतावली राजघराने का शासन था। मतलब पहले ना इटली में सात अलग अलग राज्य हुआ करते थे, सात अलग अलग राज्यों में बटा हुआ था इटली, पर एक ही ऐसा राज्य था जिसमें इटालियन बोलने वाला राजा था। तो वो राज्य कौन सा था जिसमें इटालियन बोलने वाला राजा था? सिसिली, सार्डिनिया पिडमाउंट, आयरलैंड या इटली का? तो मैं आपको बता दूं इसका आंसर है बी, सार्डिनिया पिडमाउंट एक ऐसा इलाका था इटली के अंदर सात राज्यों में से जहां पर एक इतावली यानी इटली इटालियन बोलने वाला राजघराने का ही शासन था। ठीक है, ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की बात करते हैं कि सार्डिनिया पिडमोंट के राजा का क्या नाम था। अभी अभी जो मैंने बताया ना कि सात राज्यों में से एक सार्डिनिया पिडमोंट में इटालियन राजा था, तो उस राजा का नाम क्या था? Kaiser William one, Kaiser William two, Victor Emmanuel second या विक्टर इमैनुअल फ़र्स्ट। तो मैं आपको बता दूं कि इसका आंसर है सी, विक्टर इमैनुअल सेकंड। तो सार्डिनिया पिडमोंट का जो राजा था उसका नाम था Victor Emmanuel second. Okay, next question की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, इटली के दक्षिण भाग पर डैश का नियंत्रण था। किसका नियंत्रण था? पोप का, ऑस्ट्रियाई हैब्सबर्ग एम्पायर का, स्पेन के बॉर्बो राजवंश का या राजा का, या नेपोलियन बोनापार्ट का। तो दक्षिण की बात हो रही है, दक्षिण में जो स्पेन के बॉर्बो राजवंश था उनका नियंत्रण था। और मैं आपको बता दूं कि उत्तर की साइड में, ठीक है, इटली के उत्तर की साइड में ऑस्ट्रियाई हैब्सबर्ग एम्पायर का राज था, ऑस्ट्रियाई हैब्सबर्ग राजवंश का राज था। ठीक है, बात सेम ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, डैश वर्ष में विक्टर इमैनुअल सेकंड एकीकृत इटली का राजा घोषित किया गया।
1861 में, अठारह में, अठारह में, 1815 में। तो मैं आपको बता दूं कि जो विक्टर इमैनुअल था ना, विक्टर इमैनुअल सेकंड था, वो इटली का राजा पता है कब बना? पूरे इटली का राजा कब बना? वो बना हमारा 1861 में, ठीक है। तो 25 का ए हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 26, इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के बीच एक्ट ऑफ यूनियन पर हस्ताक्षर हुआ जिसमें यूनाइटेड किंगडम ग्रेट ब्रिटेन का गठन हुआ, यानी इन दोनों को मिलाकर, इंग्लैंड और स्कॉटलैंड को मिलाकर क्या हुआ कि United Kingdom of Great Britain का गठन हुआ। तो इस एक्ट पर किस वर्ष में हस्ताक्षर हुए थे? ए 1707 में, बी 1604 में, सी 1804 में या डी अठारह में। तो मैं आपको बता दूं कि 1707 के अंदर ये जो हमारा एक्ट ऑफ यूनियन था ना, उस पर हस्ताक्षर हुए थे और United Kingdom of Great Britain बनाया था इंग्लैंड और स्कॉटलैंड को मिला के। क्वेश्चन नंबर 27 की बात करते हैं कि डैश में आयरलैंड को बलपूर्वक यूनाइटेड किंगडम में शामिल कर लिया गया, कौन से साल में? 1603 में, 1801 में, अठारह में या 1956 में? तो मैं आपको बता दूं 1801 में आयरलैंड को ज़बरदस्ती United Kingdom of Great Britain में शामिल कर लिया गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर 28 की बात करते हैं कि फ्रांस की रूपक का क्या नाम है। जैसे भारत में भारत माता होती है ना रूपक, वैसी फ्रांस की रूपक का क्या नाम था? फ्रांसीसी, जेरेमी, मारियान या फ्रांसियानी? तो मैं आपको बता दूं कि जो फ्रांस की रूपक का नाम था वो था मारियान, ठीक है, याद रखना ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29 कि जर्मनी की रूपक का क्या नाम है? ऑस्ट्रियाई, जर्मनी, जर्मेनिया या मारियान? तो आपको पता है मारियान तो हो नहीं सकता। तो मैं आपको बता दूं कि जो जर्मनी है, जर्मनी की रूपक का जो नाम है वो है जर्मेनिया, ठीक है, याद रखना ये। फ्रांस की मारियान और जर्मन की जर्मेनिया। जर्मनी, जर्मनी का तो आपको याद रहेगा ही क्योंकि सिंपल है, जर्मनी की जर्मेनिया, ठीक है। फ्रांस का याद रखना और फ्रांस का ही आपके एग्जाम में आने के चांस है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि ऑस्ट्रियाई चांसलर डैश ने वियना में कांग्रेस की मेज़बानी की थी। काइजर विलियम में, ड्यूक मेटरनिक ने, नेपोलियन ने या इमैनुअल सेकंड ने? तो मैं आपको बता दूं कि जो ऑस्ट्रियाई चांसलर थे ना, जिन्होंने वियना ऑफ कांग्रेस की मेज़बानी करी थी, उसका नाम भी ड्यूक मेटरनिक ही था। ये वही बंदा है जिसने जेसीपी को हमारे सोशल ऑर्डर के लिए, हमारे समाज के लिए बहुत ख़तरनाक बताया था। और साथ ही में इसने एक बार दोबारा टिप्पणी भी करी थी, जिसके बारे में हमने बात करी कि फ्रांस अगर छींकता है तो पूरे यूरोप में इसका असर देखने के लिए मिलता है, पूरे यूरोप को ज़ुकाम हो जाता है, ठीक है, सर्दी ज़ुकाम हो जाता है। तो मैं आपको बता दूं ये ऑस्ट्रियाई चांसलर था, एक्चुअल में इसकी पोस्ट ऑस्ट्रियाई चांसलर की थी और वियना ऑफ कांग्रेस की मेज़बानी भी इसने करी थी, होस्ट करी थी वियना ऑफ कांग्रेस की पार्टी को, ठीक है, या मीटिंग को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 31, बाल्कन का एक बड़ा हिस्सा डैश साम्राज्य के नियंत्रण में था, पाकिस्तान, ऑटोमन, चाइनीज़ या ऑस्ट्रियाई हैब्सबर्ग साम्राज्य के अंदर। मैं आपको बता दूं बाल्कन का जो बड़ा हिस्सा था ना वो ऑटोमन साम्राज्य के अंदर आता था पहले, ठीक है, एक मुस्लिम एम्पायर है, ठीक है, और आज के वक्त में इसको टर्की कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि फ्रेडरिक सोर्यू एक डैश था, क्या था? भारतीय कलाकार, जर्मनी चित्रकार, फ्रांसीसी चित्रकार या ऑस्ट्रिया का राजा? तो आपको पता ही है कि जो फ्रेडरिक सोर्यू था वो एक फ्रांसीसी चित्रकार था या फ्रांसीसी कलाकार, बात एक ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 33। अच्छा, उससे पहले मैं बता दूं यार, मैंने एक न्यू चैनल बनाया, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उसको ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि मैं आपको वहाँ पर ये बताने वाला हूँ कि मैं यूट्यूब से कैसे अर्न करता हूँ, आप यूट्यूब से कैसे अर्न कर सकते हो, ठीक है। और साथ में बहुत अलग-अलग प्लेटफॉर्म के बारे में बताने वाला हूँ जिससे आप अर्न कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के, अ, मतलब कभी ना कभी तो एक स्टूडेंट की लाइफ में प्रॉब्लम आती है पैसे से रिलेटेड, तो मैं उसके बारे में आपको उस चैनल में बताने वाला हूँ। तो उस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, और बेल आइकन दबा देना। अभी तक कुछ वीडियो अपलोड नहीं करी है, ठीक है, बट जल्दी ही उस पर वीडियो अपलोड करने वाला हूँ मैं, ठीक है। तो उस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबा देना और साथ में इसकी भी नोटिफिकेशन बेल दबा देना, क्योंकि, अ, मेरी सिर्फ एक प्लेटफॉर्म से यूट्यूब से अर्निंग नहीं आती, बहुत अलग-अलग प्लेटफॉर्म से आती है, तो मैं उन सब के बारे में आपको बताने वाला हूँ उस चैनल में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 34, बाल्कन के तनाव का क्या परिणाम हुआ? यानी बाल्कन में आपको पता है तनाव का माहौल था, लड़ाई झगड़ा हो रहा था, तो उस लड़ाई झगड़े ने क्या परिणाम ले लिया, मतलब क्या एंड रिजल्ट क्या रहा उसका? साम्राज्यवाद फैल गया, विश्व युद्ध प्रथम हुआ बाल्कन में तनाव के कारण, या विश्व युद्ध सेकंड हुआ बाल्कन में तनाव के कारण, या शीत युद्ध की शुरुआत हुई बाल्कन में तनाव के कारण। तो मैं आपको बता दूं, बाल्कन में जो तनाव हो रहा था ना, उसके कारण प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हुई। कब हुई? 1914 में। खत्म कब हुआ प्रथम विश्व युद्ध? 1918 में। तो क्वेश्चन 35 यही दे रखा है कि प्रथम विश्व युद्ध कब शुरू हुआ? 1914 में। कब खत्म हुआ? 1918 में। ये मैं आपको बता ही चुका हूँ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 36, लिबर एक लातिन शब्द है जिसका अर्थ है डैश, मतलब बताना है आपको कि लिबर का क्या अर्थ है। ये एक लैटिन वर्ड है, असल में जो लिबर है वो एक लैटिन वर्ड है, तो उसको हिंदी में क्या कहते हैं? बलवान, आज़ाद, गुलाम या हथियार। तो मैं आपको बता दूं कि लिबर का अर्थ होता है आज़ाद, ठीक है। ओके, मैं आपको वैसे मैं बता देता हूँ आपको, थोड़ी सी एक्स्ट्रा नॉलेज भी दे देता हूँ कि इंग्लिश में है ना इसको लिबरलिज्म कहते हैं। आपको पता है ना जो क्रांतिकारी थे वो लिबरल थे, उदारवादी थे, तो आपको लिबर का अर्थ उदारवाद भी आ सकता है, तो आप कंफ्यूज मत होना। अगर मान लो आपसे आ जाए कि लिबर का क्या अर्थ है और अगर ऑप्शन में लिखा हो उदारवाद या उदार, तो आप वो भी मार्क करके आ सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 37, 1815 में नेपोलियन विलियम की जंग में हार गए थे, सही या गलत? विलियम की जंग में हारे थे नेपोलियन बोनापार्ट 1815 में? नहीं, वो वाटरलू की जंग में हारे थे। Okay, so question number 37 ये ट्रू और फॉल्स है, तो इसका आंसर है गलत। Okay, next question, question number 38 की बात करते हैं। 1815 में ऑस्ट्रियाई के चांसलर ड्यूक मेटरनिक थे, तो ऑस्ट्रिया के चांसलर जो थे वो ड्यूक मेटरनिक थे 1815 में, बिल्कुल सही बात है, अभी थोड़ी देर ऊपर पहले हमने देखा ही, तो इसका आंसर है सही। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जुसेपी मैत्सिनी एक क्रांतिकारी थे, बिल्कुल सही बात है, क्रांति वगैरह करते थे, उन्होंने सीक्रेट सोसाइटी भी बनाई थी यंग इटली और यंग यूरोप के नाम से, सीक्रेट सोसाइटी यानी गुप्त संगठन बनाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 40 एंड का क्वेश्चन है ये कि जुसेपी मैत्सिनी ने कार्बोनारी के गुप्त संगठन का निर्माण किया। नहीं, उन्होंने निर्माण नहीं किया था, सबसे पहले उन्होंने यही गुप्त संगठन को ज्वाइन किया था, ठीक है, पर इन्होंने निर्माण नहीं किया, निर्माण नहीं किया था कार्बोनारी के गुप्त संगठन का, ठीक है। तो इसका आंसर है गलत। ओके जी, वैसे तो ये सारे के सारे मैंने आंसर ये दे, देख रहे हो आप, स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप इसका, ठीक है। ये यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लो एक, ठीक है, एक यहाँ पर ले लो और एक ये नीचे स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। तीन स्क्रीनशॉट हो गए। बट अगर इसकी आपको PDF चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, GPLINK दे रखा है, तो वहाँ से आप नोट्स डाउनलोड कर सकते हो। अगर GPLINK से नोट्स डाउनलोड ना हो आपसे तो उसकी वीडियो दे रखी है, मतलब वीडियो से देख कर ट्राई करना। अगर ना हो तो आप TELEGRAM CHANNEL पे जा सकते हो, टेलीग्राम बेसिकली एक ऐप है, ठीक है, वहाँ पर जाकर आप नोट्स डाउनलोड कर सकते हो बहुत easily. Okay, and thank you so much यार, thanks you for your support, ठीक है। हमारी 25,000 की हमारी फैमिली जो है वो क्रॉस हो चुकी है और साथ में दूसरे चैनल पे अभी तक कुछ अपलोड भी नहीं किया, फिर भी उसमें 1100-1200 से ज़्यादा सब्सक्राइबर है, तो थैंक यू सो मच। जल्दी उस पर बहुत ज़्यादा अच्छी वीडियो डालूंगा आपके लिए, जिससे आपकी भी अर्निंग थोड़ी बहुत स्टार्ट हो सके, आप भी समझ सको कि यूट्यूब से कैसे अर्निंग होती है और बाकी प्लेटफॉर्म से कैसे होती है, ठीक है। और साथ ही मेरे, मेरे INSTAGRAM और फेसबुक का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और ट्विटर का लिंक भी दे रखा है, तो मैंने ट्विटर का बनाया है एक अकाउंट, तो उसको भी आप फॉलो करना, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं वहाँ पर भी आपको बताता रहूँगा, ब्लॉग वगैरह की सारी की सारी चीज़ों के बारे में, तो उसको भी आप फॉलो करना, ठीक है। एक अकाउंट बना लो ट्विटर पे, ज़रूरी है वो बनाना, ओके। जैसे फेसबुक वगैरह होता है ना, वैसे ट्विटर होता है, तो उसको बनाने के बाद आप मेरे को फॉलो कर लेना, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रखा है, ठीक है। सो नेक्स्ट वीडियो के लिए स्टे ट्यून, नेक्स्ट चैप्टर के लिए स्टे ट्यून। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। दोनों चैनल को सब्सक्राइब और दोनों चैनल की नोटिफिकेशन बेल दबाना मत भूलना, ओके।